Hello everyone, this is Jyoti from Daksh Academy Ladwa. So guys, as we know कि हमारी HARYANA POLICE की एक प्रीवियस ईयर वीडियो सीरीज़ चली हुई है, ठीक है, जिसमें यह हमारी नेक्स्ट क्लास होगी। इस क्लास में अगर मैं बात करूं तो जितने भी सेल, सेल ऑर्गेनल मतलब कोशिका और कोशिक कोशिकांग से जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं वो हम जो है यहाँ पर डिस्कस करेंगे, ठीक है। अगर मैं बात करूं इस चैप्टर की आपको थियोरी कवर करनी है तो आप पहले चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर इस चैप्टर की थियोरी कवर कर लेंगे और उसके बाद ये जो एमसीक्यू का या जो वन लाइनर का जो सेट है इसको पहले आप लगा कर देखिएगा, ठीक है। So our first question is, जीवन की कार्यात्मक व संरचनात्मक इकाई क्या है। देखो, कार्यात्मक का मतलब है कि what is the functional, what is the functional and structural unit of life. What is the functional and structural unit of life, मतलब कि जीवन की कार्यात्मक व संरचनात्मक इकाई, या मैं कहूँ कि जीवन की मूलभूत इकाई क्या है, तो आपका आंसर आ जाएगा सेल या फिर कोशिका। सबसे पहला क्वेश्चन यही याद रखेंगे, पेपर में बन सकता है कि जीवन की संरचनात्मक व कार्यात्मक इकाई हो जाएगी कोशिका। नेक्स्ट याद रखेंगे कोशिका विज्ञान के जनक, मतलब कि फादर ऑफ सेल बायोलॉजी। तो कोशिका विज्ञान के जनक ये हो जाएंगे रॉबर्ट हुक। कोशिका विज्ञान के जनक हो जाएंगे रॉबर्ट हुक। अभी इनको कोशिका विज्ञान के जनक क्यों बोला जाता है, क्योंकि सबसे पहले इन्होंने क्या करी थी, कोशिका की खोज करी थी। तो अगर मैं बात करती हूँ 1665 में सबसे पहले रॉबर्ट हुक ने जो थी मृत कोशिका मतलब कि डेड सेल की डिस्कवरी करी थी। और कहाँ पर करी थी, तो पेड़ की छाल में, बार्क ऑफ ट्री में जो थी इन्होंने कोशिका की खोज करी थी। लेकिन ये जो कोशिका थी ये जो थी मृत कोशिका थी, ठीक है। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, तो ये बताइए पहली जीवित कोशिका की खोज का श्रेय किसे जाता है, या द फर्स्ट लिविंग जो सेल है उसकी डिस्कवरी किसने करी। बहुत इंपॉर्टेंट है, नाम याद रखोगे एंटोन वोन लियोवेनहुक, या इतना बड़ा नाम ना याद रहे, सिंपल याद करोगे A V Leeuwenhoek, A V Leeuwenhoek. Paper में मल्टीपल टाइम्स ऑफ जो है ये क्वेश्चन आपका पूछा हुआ है कि आपका पहली जीवित कोशिका की खोज या फिर फर्स्ट लिविंग सेल की डिस्कवरी किसने करी थी, तो sir Anton von Leeuwenhoek ने करी थी 1674 में और तालाब जल में या फिर कह दो कि पॉन्ड वाटर में इन्होंने जो थी आपका जीवित कोशिका की खोज करी थी। अब यहाँ से ना एक और बड़ा अच्छा क्वेश्चन याद रखेंगे। ये तो हमने कह दिया कि पहली जीवित कोशिका, लेकिन कौन सी जीवित कोशिका ये भी तो पता होना चाहिए, है ना। तो कौन सी जीवित कोशिका, तो याद रखोगे बैक्टीरिया या फिर हिंदी में बोलूँ तो जीवाणु। तो पहली जो जीवित कोशिका थी, पहली कौन सी जीवित कोशिका खोजी गई थी, तो बैक्टीरिया। अभी देखो ये क्वेश्चन भी बन सकता है कि बैक्टीरिया की खोज का श्रेय किसे जाता है, तो क्या आंसर करोगे, ए वी लियो वैन हुक को, ठीक है। तो एक साथ दोनों क्वेश्चन याद हो जाएंगे। नेक्स्ट अगर मैं बात करती हूँ यूनिसेल्यूलर यानी एक कोशिकीय जीव के हमें क्या बताने हैं, उदाहरण बताने हैं। ये जो है पेपर में पूछा हुआ क्वेश्चन है। देखो इसके लिए पहले मैं आपको एक चीज़ बताती हूँ। जैसे कोई भी कोशिका है, कोई भी सेल है ना, दो पार्ट होंगे, ठीक है, दो तरह से होगा। एक तो होगा एक कोशिकीय जीव जिसमें क्या होगी, एक ही कोशिका होगी, या उसको आप बोल दोगे यूनिसेल्यूलर। क्या बोल देंगे हम उसको, यूनिसेल्यूलर, मतलब कि एक कोशिकीय। या दूसरी जो टाइप होगी, दूसरी टाइप क्या हो जाएगी, मल्टी सेल्यूलर। मल्टी सेल्यूलर मतलब कि हमारा बहुकोशिकीय, जैसे प्लांट्स हो गए, एनिमल्स हो गए, बहुकोशिकीय, तो ये आ जाते हैं आपके किसमें, मल्टी सेल्यूलर में। तो पेपर में पूछा हुआ क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा जो है वो एक कोशिकीय जीव का उदाहरण है, तो नाम याद रखोगे आपका क्या हो जाएगा, देखो अमीबा, जैसे अमीबा, इसके बाद आ जाएगा पैरामीशियम, अमीबा, हिंदी इंग्लिश दोनों में नाम सेम रहेगा, amoeba, paramecium, blue green algae या फिर आपका नील हरित शैवाल, ठीक है। साथ साथ लिखते चलेंगे, ब्लू ग्रीन एल्गई या फिर नील हरित शैवाल। तो ये तीनों नाम जो है आपको याद रखने हैं। एक और नाम याद रख सकते हो, साथ में याद रख लेना, साइनोबैक्टीरिया या फिर साइनो जीवाणु। साइनोबैक्टीरिया यहाँ पे लिख रही हूँ मैं इधर, साइनोबैक्टीरिया या फिर साइनो जीवाणु, ठीक है। तो ये किसके उदाहरण हो जाते हैं हमारे एक कोशिकीय जीव के, कौन कौन आ जाएंगे, अमीबा, पैरामीशियम, नील हरित शैवाल और एक आपका साइनो जीवाणु, ठीक है। और अगर बात करें बहुकोशिकीय में, बहुकोशिकीय यानी मल्टीसेल्यूलर, उसमें कौन हो जाएंगे, जितने भी पादप जगत हो गए या जो भी मानव हो गया वो आपका किस में आ जाएगा, मल्टीसेल्यूलर में, ठीक है।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, पेपर में कई बार पूछा हुआ है, जितना भी अब यहाँ पे करवाऊंगी। वो पूछता है सबसे बड़ी या फिर भारी कोशिका, मतलब कि the largest and heaviest cell is known as, तो क्या आंसर आ जाएगा? शतुरमुर्ग का अंडा, यानी कि ओस्ट्रिच एग, जो शतुरमुर्ग का अंडा है ना, वो क्या है? सबसे बड़ी या फिर सबसे भारी कोशिका है। लगभग जो है 1250 ग्राम का यह होता है। तो नाम याद रखोगे, शतुरमुर्ग का अंडा, ओस्ट्रिच एग, सबसे बड़ी या फिर भारी कोशिका। नेक्स्ट आ जाएगा, तो ये बता दो सबसे छोटी कोशिका यानी कि स्मॉलेस्ट सेल कौन सी होगी? तो सिंपल आंसर याद करोगे, सबसे छोटी कोशिका हो जाएगी माइकोप्लाज्मा। ठीक है, कौन सी हो जाएगी सबसे छोटी कोशिका? माइकोप्लाज्मा। यहाँ आंसर लिखा मैंने इसका, सबसे छोटी कोशिका कौन सी हो जाएगी? माइकोप्लाज्मा। अच्छा, माइकोप्लाज्मा से ही दो तीन और इम्पोर्टेंट नाम याद रखोगे, इसी के ब्रैकेट में लिखेंगे गैलीसेप्टिकस। ठीक है, गैलीसेप्टिकस, माइकोप्लाज्मा, और एक और नाम याद रखोगे गैलीसेप्टिकस। इसी को जो है एक दो और नामों से जाना जाता है, वो भी सीखते हैं। एक तो जाना जाता है P P L O, mycoplasma को ही किस नाम से जाना जाता है, तो आ जाएगा पी पी एल ओ। अब पी पी एल ओ की फुल फॉर्म पेपर में पूछी जा सकती है, तो फुल फॉर्म हो जाएगी इसकी pleuro pneumonia like organism. Pleuro pneumonia like, like का मतलब हो जाता है जैसा और ऑर्गेनिज्म का मतलब हो जाएगा जीव। तो प्लूरो निमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म किसकी फुल फॉर्म हो जाएगी आपका पी पी एल ओ, या इसी को ही किस नाम से जाना जाता है? माइकोप्लाज्मा। ठीक है, चलेगा, इतना समझ आ जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट आता है मानव शरीर की सबसे छोटी कोशिका। देखो ये तो थी नेचर की कोशिका, अगर पूछे मानव शरीर की कौन सी है तो याद रखोगे आर बी सी, मतलब कि रेड ब्लड सेल, या हिंदी में बोलूँ तो लाल रक्त कणिकाएँ या लाल रक्त कोशिकाएँ कौन हो जाती हैं आपकी मानव शरीर की सबसे छोटी कोशिका। अब आरबीसी से दो क्वेश्चन आपको पक्का पक्का याद रखने हैं जो पेपर में पूछे जाते हैं। एक तो आरबीसी का जीवन काल कितना हो जाएगा, 100 से 120 दिन, और दूसरा आरबीसी के खोजकर्ता तो हो जाएंगे हमारा एंटोन वोन लियो वैन हुक। मैंने ऊपर नाम बताया था ए वी लियो वैन हुक, जिन्होंने जीवाणु की खोज करी थी, तो आपका आरबीसी की खोजकर्ता भी कौन है, ए वी लियो वैन हुक। ठीक है, बाकी आरबीसी के बारे में हमने डिटेल्ड वीडियो बना रखी है, आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर ये टॉपिक जो है अपना वहाँ से कवर कर सकते हो। नेक्स्ट आता है मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका। अभी देखो बड़ी या फिर भारी कोशिका उसने पूछा था या नेचर की, तो आपने बताया ओस्ट्रिच एग या फिर शुतुरमुर्ग का अंडा। अगर उसने पूछा मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका तो याद रखना तंत्रिका कोशिका यानी कि नर्व सेल। क्या हो जाएगी? तंत्रिका कोशिका मतलब कि नर्व सेल। चलेगा, इसके बाद जो आपके ब्रेन तक पूरे सिग्नल लेके जाती हैं हर एक चीज़ के, ठीक। नेक्स्ट अगर बात करती हूँ सबसे छोटी जनन कोशिका मतलब कि स्मॉलेस्ट गैमेट सेल, सबसे छोटी जनन कोशिका स्मॉलेस्ट गैमेट सेल। देखो अच्छा यहाँ से ना दोनों क्वेश्चन में अच्छे से डिफ्रेंशिएट करो। यहाँ पे तो था मानव शरीर की सबसे छोटी कोशिका, लेकिन अगर पूछे मानव शरीर की सबसे छोटी जनन कोशिका या फिर गैमेट सेल बोले तो आप आंसर करोगे स्पर्म या फिर शुक्राणु, ठीक है। और अगर ये क्वेश्चन आ जाए स्पर्म के खोजकर्ता या शुक्राणु के खोज का श्रेय किसे जाता है, तो यही नाम आपने याद रखना है, ए वी लियोवेन हुक, ठीक है। ए वी लियोवेन हुक से मैंने आपको तीन क्वेश्चन याद कराए। एक तो पहली जीवित कोशिका जो बैक्टीरिया थी उसके खोजकर्ता ए वी लियोवेन हुक, दूसरा आरबीसी जिसकी वजह से हमारे ब्लड का कलर रेड होगा उसके खोजकर्ता आपके कौन हो गए, ए वी लियोवेन हुक। तीसरा जो मेल गैमेट सेल है या फिर नर जनन कोशिका वो उसके खोजकर्ता स्पर्म, उसके खोजकर्ता भी कौन हो गए आपका, ए वी लियोवेन हुक, ठीक है। नेक्स्ट अगर मैं बात करती हूँ सबसे बड़ी जनन कोशिका यानी कि लार्जेस्ट गैमेट सेल, तो बड़ी जनन कोशिका, इसके बड़ी जनन कोशिका ये हो जाता है ओवम या फिर अंडाणु, ठीक है, ओवम या फिर अंडाणु। अभी देखो ये जो स्पर्म है ये सिर्फ मेल्स में प्रेजेंट होगा, इसीलिए अगर इन जनरल पूछे सबसे छोटी कोशिका तब तो आंसर करना है आपने आरबीसी, लेकिन अगर उसने प्रॉपर वर्ड दे दिया कि सबसे छोटी जनन कोशिका तो आप आंसर करोगे शुक्राणु, और सबसे बड़ी जनन कोशिका तो आ जाएगा ओवम या फिर अंडाणु, ठीक है। नेक्स्ट आता है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि कोशिका सिद्धांत या फिर सेल थियरी किसने दी, तो दो नाम आप याद रखोगे। कोशिका सिद्धांत किसने दिया, तो ये दिया था स्लाइडन व श्वैन ने। किसने दिया ये? स्लाइडन व श्वैन।
देखो स्लाइडन से याद रखना, ये जो थे जर्मनी के थे। पेपर का लेवल देखो, एक बार तो यही क्वेश्चन पूछ लिया कि स्लाइडन कहाँ से बिलोंग करते थे, तो जो स्लाइडन थे वो जर्मनी से बिलोंग करते थे और जो थे पादप विज्ञान के, ये इन्होंने मतलब प्लांट सेल या पादप कोशिका के बारे में इन्होंने बताया था। और श्वैन जो थे ये कौन थे, ये जो थे ब्रिटिश से थे, जो जूलॉजिस्ट थे, जिन्होंने आपका जंतु कोशिका के बारे में बताया। बाकी सेल थियरी है क्या, इसके बारे में हमने अलग से वीडियो बना रखी है, आप वहां से जाके इस टॉपिक को जो है कवर कर लेना और इसमें से एक से दो क्वेश्चन हमारे ज़रूर बनते हैं। और आपने कमेंट सेक्शन में वो वीडियो देख के या अगर आपको पता हो तो ये आंसर देना है कि ऐसा कौन सा सूक्ष्म जीव है, ऐसा कौन सा ऑर्गेनिज्म, माइक्रो ऑर्गेनिज्म है जो कोशिका सिद्धांत को, सेल थियरी को फॉलो नहीं करता। ठीक है, क्वेश्चन है ऐसे कौन से सूक्ष्म जीव हैं जो इस सेल थियरी को, कोशिका सिद्धांत को फॉलो नहीं करता, तो इसका आंसर आपने देना है। नेक्स्ट अगर बात करते हैं, देखो एक ना ये बहुत ही फेमस स्टेटमेंट है, स्टेटमेंट है ओमनी सेल्यूला ई सेल्यूला। कहता है कि ये स्टेटमेंट किसने दी या इसके जनक कौन है, ये स्टेटमेंट किसने प्रतिपादित की, किसने ये स्टेटमेंट दी, तो नाम याद रखोगे रुडोल्फ विरचाउ। ठीक है, क्या नाम याद रखेंगे, रुडोल्फ विरचाउ। इन्होंने क्या करा था आपका, इन्होंने जो थी ये स्टेटमेंट दी थी ओमनीज सेल्यूला ई सेल्यूला। मैं आपको इस लाइन का मतलब बता देती हूँ। ओमनीज का मतलब होता है न्यू सेल या फिर नई कोशिका। ठीक है, सेल्यूला क्या हो जाएगा, सेल। ई का मतलब होता है टू या फिर से, और इस सेल्यूला का मतलब हो गया प्री एग्जिस्टिंग, मतलब कि जो पहले से ही एग्जिस्ट कर रही है। ठीक है, तो देखो बन गई ना डेफिनेशन कि जो न्यू सेल होगी ना, नई जो कोशिका बनेगी वो किससे मिलके बनेगी, जो पुरानी कोशिका यानी जो पहले से ही एग्जिस्ट कर रही है। जैसे पेरेंट सेल से क्या बनना, डॉटर सेल बनना। तो ये स्टेटमेंट किसने दी थी, रुडोल्फ विरचाउ ने। इन्होंने क्या किया था, जो ये कोशिका सिद्धांत था, सेल थियरी थी, इसी को ही थोड़ा सा और जो था इन्होंने एक्सटेंड कर दिया, एक्सटेंशन इन्होंने इसका कर दिया। ठीक है, और रुडोल्फ विरचाउ से एक और क्वेश्चन पेपर में आया था, उसे भी याद रखना कि सेल डिवीज़न या फिर कोशिका विभाजन की थियरी किसने दी। सेल डिवीज़न मतलब कि कोशिका विभाजन के बारे में भी किसने बताया, तो आ जाएगा आपका रुडोल्फ विरचाउ, कोशिका विभाजन।
देखो कोशिका विभाजन का मतलब क्या है, मैं सिंपल लैंग्वेज में बता देती हूँ। जैसे मान लो यहाँ से कट लग गया तो क्या होगा, या मान लो यहाँ पे कुछ बर्न हो गया, यहाँ से जल गया तो क्या होगा, जो इसके ऊपर नई कोशिका या जो इसके ऊपर नई स्किन आएगी ना, वो बिल्कुल सेम कलर की आएगी। ऐसा तो नहीं होगा कि बहुत ज़्यादा फेयर स्किन आ जाएगी या बहुत ज़्यादा डार्क स्किन आ जाएगी, तो जो स्किन का कलर होगा वो बिल्कुल एज इट इज़ रहेगा। इसी को ही आप बोलते हो सेल डिवीज़न, मतलब कि जब जो कोशिकाएं होती हैं वो टूट फूट से अपनी मरम्मत करती हैं और नई कोशिका को जो है बनाती रहती हैं। आई होप आपको क्लास अच्छी लगी हो, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड कमेंट कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा and press the bell icon ताकि सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। Thank you, thanks for the watching.